नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका आपके अपने चैनल Hungry Spirits में। Hungry Spirits देख रहे सारे दर्शकों का मैं अंजू शर्मा दिल से स्वागत करती हूं। तो आठ से हो गए सात, जी हाँ, आठ लोग नॉमिनेट थे जो निशांत भट्ट ने किए थे। बड़े ही सोच समझ के मैं सोचना चाहता हूं bigg boss मुझे थोड़ा सा समय चाहिए, कर करके उन्होंने आठ लोगों को नॉमिनेट कर दिया। मगर bigg boss ने चांस दिया कि आप चार लोग जो हैं वो बच सकते हैं और बाकी चार लोग जो हैं वो नॉमिनेट हो सकते हैं। मगर बीच में महानता के चक्र में करण और शमिता ने खुद को नॉमिनेट कर लिया और दोस्तों अफसाना ने अपने आप को बचा लिया और बाकी के जो लोग बचे थे उन्होंने खुद को नॉमिनेट कर दिया, क्योंकि वो खुद डिसाइड ही नहीं कर पाए कि कौन पहले जाएगा अंदर इल्यूजन रूम में। तो इस तरह से दोस्तों आठ के सात रह गए हैं। अब इन सातों में आप कर रहे हैं वोटिंग। चलिए बात करते हैं कौन है सबसे कम वोट लेने वाला और कौन है सबसे ज्यादा वोट लेने वाला, यानी कि कौन है सेफ जोन में और कौन है घर से बाहर निकलने के लिए रेडी स्टेडी गो। चलिए बात करते हैं, मगर पहले वही गुजारिश, जिन्होंने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है कृपया कर लीजिए, साथ में दोस्तों बेल आइकॉन दबाइएगा ताकि आपको हमारे वीडियोस के नोटिफिकेशन मिलते रहें। तो चलिए, जैसे bigg boss खेला खेलते हैं हम भी खेलते हैं। हम देखते हैं कि कौन है दरवाजे के बिल्कुल पास खड़ा, जिसका सूट बूट सब पैक है और जनता चाहती है कि वो घर से बाहर निकल जाए, उसको कितने वोट पड़ रहे हैं। चलिए सबसे पहले जो दरवाजे के बिल्कुल पास है वो है ईशान। जी हाँ, लव स्टोरी के हीरो ईशान। इनको जनता सिर्फ अभी तक जो voting trend में आ रहे हैं वो है दो परसेंट वोट्स के साथ। तो ईशान को पड़ रहे हैं मात्र दो परसेंट वोट। तो ईशान के पीछे कौन है अटैची लेके दोस्तों, कौन है दूसरा मेंबर जो डेंजर जोन में है? जी हाँ, वो है माइशा। जी हाँ, heroine of love story Maisha. Maisha को पड़ रहे हैं दोस्तों सिर्फ तीन परसेंट वोट, मगर ये ईशान से तो ज्यादा ही है। हो सकता है फीमेल को थोड़ा सा लोग और तरीके से देख रहे हैं और तरीके से कह रहे हैं कि इनको बचाना चाहिए क्योंकि ये और भी अच्छे से खेल सकती है आगे। कोई भी रीजन हो सकता है, कोई भी बात हो सकती है, मगर फिलहाल लेडीज को मिल रही है प्रेफरेंस और मिल रहे हैं ईशान से एक परसेंट ज्यादा की वोटिंग। तो माइशा है तीन परसेंट वोट्स लेके ईशान के पीछे पीछे, यानी कि डेंजर जोन इनके लिए है दोस्तों। अब इनके पीछे कौन है? इनके पीछे दोस्तों बहुत ही डेंजरस खिलाड़ी है, महानता की देवी है, कहना गलत नहीं होगा क्योंकि महानता वो दिखाती ही रहती है अपने जो कार्यक्रम है उनके जरिए। तो बहुत ही शॉकिंग है इस चीज को कहना, मगर अफसोस है कि शमिता शेट्टी आती हैं लास्ट थ्री नंबर में, यानी कि जो माइशा के पीछे है वो शमिता शेट्टी है, जिन्होंने इस बार कहा था कि मैं तो अभी बाहर नहीं जाऊंगी। हो सकता है आगे voting trend बदले, क्योंकि अभी तो वोट शुरू हुए हैं, क्योंकि कल ही तो डिसाइड हुए हैं ये सात खिलाड़ी। तो शमिता को मिलते हैं दोस्तों मात्र आठ परसेंट वोट। चलिए शमिता के पीछे कौन है? शमिता के पीछे है शमिता के भाई विशाल। जी हाँ, विशाल तो नहीं जा सकते हैं, वैसे तो शमिता भी नहीं जा सकती हैं, क्योंकि ये दो नीचे के लोग ही डेंजर जोन में लग रहे हैं, यानी कि ईशान और माइशा। मगर वोट्स की अगर माने तो शमिता से ज्यादा वोट पड़ रहे हैं विशाल को। विशाल को शमिता से एक परसेंट ज्यादा वोट पड़ रहे हैं दोस्तों। नौ परसेंट वोट लेके विशाल जो है कायम है अपनी जगह पे। तो इसके बाद कौन आते हैं, ये थोड़ा सा अलग ही सरप्राइज है आपके लिए और मेरे लिए तो बहुत बढ़िया और अलग सरप्राइज है, क्योंकि सिम्बा की बारी आ रही है। जो टॉप थ्री सेफ जोन में है उनमें सिम्बा आते हैं नंबर तीन के ऊपर, क्योंकि सिम्बा को पड़ रहे हैं दस परसेंट वोट दोस्तों। सबसे ज्यादा जो हम समझते हैं कि खिलाड़ी हैं, जैसे चार तीन खिलाड़ियों को नीचे माना जा रहा था, जिसमें से अफसाना निकल गई, और वो थे सिम्बा, माइशा और ईशान। ये जो खिलाड़ी थे ये नीचे के खिलाड़ी थे, और मगर इनमें से सिम्बा तो निकल के ऊपर के टॉप थ्री में पहुंच गया अपने दस परसेंट वोट्स के साथ। यानी कि आप सिम्बा को बहुत पसंद कर रहे हो, चाहे वो पासिंग शॉट में हो, चाहे कुछ बोलते ही ना नजर आए। तो सिम्बा को पड़ रहे हैं दस परसेंट वोट। और इसके बाद आते हैं उमर रियाज। उमर रियाज को दोस्तों सत्ताईस परसेंट वोट पड़ रहे हैं, बहुत ज्यादा है। उमर रियाज की फैन फॉलोइंग तो है ही है, मगर आसिम रियाज की फैन फॉलोइंग इनको भरपूर वोट कर रही है, इसलिए उमर रियाज टॉप टू के जोन में आ रहे हैं, यानी कि सेफ जोन में आ रहे हैं इस हफ्ते, और उनको सत्ताईस परसेंट वोट पड़ रहे हैं। अब आते हैं जो बिल्कुल सेफ है, जिनको कोई हिला नहीं सकता इस हफ्ते, जिन्होंने खुद को ही खुद को नॉमिनेट कर लिया, वो है karan kundrra. karan kundrra को मिल रहे हैं दोस्तों इकतालीस परसेंट वोट, बहुत बड़ा हिस्सा karan kundrra को मिल रहा है वोटिंग का। और इसका यह भी हो सकता है कि karan kundrra को ना सिर्फ उनके फैन फैन वोट कर रहे हैं, बल्कि उनके जो अभी अभी नई नई दोस्त बनी है tejasswi प्रकाश, उनके फैंस भी वोट कर रहे हैं। तो karan kundrra को भारी वोट्स मिल रहे हैं दोस्तों इस हफ्ते। तो karan kundrra सेफ है, उमर रियाज सेफ है, सिम्बा सेफ है, विशाल सेफ है, शमिता भी सेफ ही है, मगर डेंजर जोन है माइशा और ईशान के सर पे। क्या कहते हो आप, comment करके बताइए। देखते रहिए channel Hungry Spirits. Thank you so much.
Subscribe to our channel by clicking the subscribe button. Click the bell button and enjoy the latest uploads from our channel.